तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Prashannt Sharma और आज हम एनालाइज करेंगे ambuja cements, cements limited company को। बात करें तो मार्केट कैपिटल के हिसाब से इंडिया की दूसरी सबसे बड़ी है, कंपनी है सीमेंट बनाने की। काफ़ी अच्छा ब्रांड है ambuja cement और साथ साथ adani group का अभी कंपनी पार्ट बन चुकी है, तो काफ़ी अच्छा बिजनेस है। और आज की इस वीडियो में इसी कंपनी का हम पूरा फंडामेंटल एनालिसिस करेंगे। उसके लिए हम कंपनी का पूरा पहले डिटेल में कंपनी का बिजनेस प्रोफाइल चेक करेंगे, उसके बाद कंपनी के पिछले पाँच साल के फाइनेंशियल चेक करेंगे और फिर लास्ट में कंपनी की वैल्यूएशन करेंगे कि आज की डेट में अगर अपना पैसा हम इस कंपनी में इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं तो उसके share price जो चल रहा है उसके हिसाब से इसके शेयर्स हमें सस्ते मिल रहे हैं या फिर महंगे मिल रहे हैं। तो अगर हम अपना इन्वेस्टमेंट डिसीजन लेना चाहते हैं तो कुछ हेल्प हमें इस वीडियो से मिल सके। दूसरी बात आपको बता दें, ये जो वीडियो है ये हम अपने सब्सक्राइबर्स की डिमांड पे बना रहे हैं और अगर आप भी चाहते हैं कि हम आपके लिए किसी कंपनी का फंडामेंटल एनालिसिस करें तो हमारे वीडियो के कमेंट बॉक्स में आप उस कंपनी का नाम लिख सकते हैं और हम कोशिश करेंगे कि जल्द से जल्द वीडियो बना के आपको उसके बारे में इंफॉर्मेशन दे दें। और अब हम बात करते हैं अपनी कंपनी ambuja cement लिमिटेड के बारे में। तो एक इंडिया की लीडिंग कंपनी है, ज़्यादातर लोगों को इसका नाम पता है, बहुत सारे लोग तो जो अपना घर बनाया होगा उनको नाम वैसे पता होगा, यूज़ भी करा होगा, काफ़ी अच्छे प्रोडक्ट हैं। और साथ साथ अभी ये adani group का जो सीमेंट सेक्टर है उसके एक पार्ट है। बात करें तो अभी ambuja cement में इकतीस मिलियन टन पर एनम की कैपेसिटी है सीमेंट बनाने की और कंपनी में six integrated cement manufacturing plants हैं और एट सीमेंट ग्राइंडिंग यूनिट्स हैं अक्रॉस द कंट्री. जो इंटीग्रेटेड सीमेंट प्लांट की बात करें उसका मतलब क्या है कि कंपनी रॉ मटेरियल्स लेके फिनिश गुड तक सब कुछ खुद बनाती है, किसी दूसरी चीज़ों के ऊपर ज़्यादा डिपेंडेंस नहीं है, तो काफ़ी अच्छा बिजनेस है। फिर बात करें प्रमोटर ग्रुप की तो adani group को सब लोग जानते ही हैं, उनके पास में बहुत सारे अलग अलग बिजनेस हैं, उसमें एनर्जी है, यूटिलिटी, ट्रांसपोर्ट, सब तरह कंपनी काम करती है। और बात करें तो तीन उनके पास कंपनी है सीमेंट की, उसमें ambuja cement है, एसीसी है और सांगी सीमेंट्स है। इन तीनों को बात करें तो कंपनी का जो ये सीमेंट का सेक्टर है ये टोटल इंडिया में चौदह परसेंट का मार्केट शेयर होल्ड करते हैं। तो अडानी सीमेंट्स की हम बात करें टोटल तो चौदह परसेंट काफ़ी अच्छा मार्केट शेयर है पूरे इंडिया में। उसके साथ साथ ambuja का भी काफ़ी अच्छा यहाँ आप देखें तो मार्केट शेयर है। फिर बात करें प्रोडक्ट ऑफरिंग की तो मेनली वैसे तो सीमेंट बनाते हैं, लेकिन कौन कौन से टाइप के सीमेंट्स बनाते हैं तो उसमें है Portland pozzolana cement, ordinary Portland cement, उसके अलावा वाटर रेपेलेंट सीमेंट और फिर कंपनी सीमेंट से रिलेटेड प्रोडक्ट्स भी बनाती है, उसमें एग्रीगेट्स हैं, कंक्रीट कंपनी बनाती है, उसके अलावा कंक्रीट ब्लॉक्स कंपनी बनाती है, इस तरह के सारे प्रोडक्ट्स कंपनी बनाती है। फिर आगे बात करें कंपनी के रेवेन्यू ब्रेकअप की तो इंडिया में ही ज़्यादातर इसका माल बिकता है, इंडिया में ज़्यादातर बिजनेस है, तो कौन कौन से इंडिया के पार्ट से कितना कितना बनाता है तो उसकी बात करें तो कंपनी को नॉर्थ वेस्ट इंडिया से ट्वेंटी परसेंट होता है, नॉर्थ इंडिया से थर्टी फाइव परसेंट रेवेन्यू होता है, ईस्ट इंडिया से ट्वेंटी वन परसेंट और वेस्ट और साउथ मिला के ट्वेंटी फोर परसेंट बिजनेस आता है। तो बात करें लगभग अच्छा खासा रेवेन्यू डिस्ट्रीब्यूशन है, ऐसा नहीं कि एक ही एरिया में ज़्यादा सेल है, सब जगह अच्छी सेल है। फिर बात करें कि बिजनेस वाइज कैसे काम करते हैं, मतलब बी टू बी कितना कंपनी माल बेचती है और बी टू सी यानी कि रिटेल में कितना बेचती है। तो कंपनी रिटेल में बहुत अच्छा माल बेचती है। रिटेल का जो कंपनी का बिजनेस है वो 80 परसेंट यानी कि 80 परसेंट रेवेन्यू कंपनी को रिटेल से आता है और इंस्टीट्यूशनल सेल से कंपनी को 20 परसेंट आता है। तो रिटेल का फायदा क्या है कि छोटे छोटे क्लाइंट होते हैं, तो ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा डिपेंडेंसी किसी एक पर्टिकुलर क्लाइंट के ऊपर है और वहाँ से अगर मान लो ऑर्डर मिलने बंद हो गए तो कंपनी का बिजनेस प्रॉब्लम आ सकती है। लेकिन बात करें तो कंपनी रिटेल में सबसे ज़्यादा माल बेचती है और कोई खास डिपेंडेंसी किसी सिंगल क्लाइंट के ऊपर नहीं है। फिर बात करें मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ की, जैसे बात की थी ऑलरेडी कंपनी में सिक्स इंटीग्रेटेड प्लांट्स हैं और आठ ग्राइंडिंग यूनिट हैं और 31 मिलियन टन की ऑलरेडी कंपनी कैपेसिटी होल्ड करती है। और बात करें कंपनी के फ्यूचर प्लान की, तो 2028 तक कंपनी जो अपनी मैन्युफैक्चरिंग की जो कैपेसिटी है उसको डबल करना चाह रही है। उसके लिए कंपनी ने नया ब्राउनफील्ड प्रोजेक्ट चलाए और डी बॉटल नेकिंग कर रही है, यानी कि जो ऑलरेडी उसके प्लांट है, जो उसको ऑलरेडी लैंड अवेलेबल है, उसको ही वो आगे डेवलप करेगी और वहाँ पे ही अपनी कैपेसिटी इंक्रीज करेगी। तो ऑलरेडी काफ़ी अच्छी कैपेसिटी है और कंपनी लगातार उसको बढ़ाने की तरफ कोशिश कर रही है। फिर बात करें कंपनी की शेयर होल्डिंग पैटर्न की कि किन किन लोगों ने इस कंपनी में अपना पैसा इन्वेस्ट किया है, इसके शेयर्स खरीदे हुए हैं। तो अभी प्रमोटर्स के पास में कंपनी के 70 परसेंट शेयर हैं, एफ आई के पास में 10 परसेंट है, डी आई के पास में 13 परसेंट है और पब्लिक और अदर्स के पास में 7 परसेंट है। यहाँ देखें तो एफ आई और डी आई टोटल कर लें तो 23 परसेंट का स्टेक होल्ड करते हैं, जो कि काफ़ी अच्छा नंबर है। और जैसा मैं हमेशा बात करता हूँ कि अगर एफ आई और डी आई का किसी भी कंपनी में हाई स्टेक होता है तो वो क्लियर एक साइन होता है कि कंपनी के प्रोडक्ट्स में दम है, उसका फ्यूचर अच्छा है, इसी इसीलिए ये लोग उसमें इन्वेस्ट करके बैठे हैं, क्योंकि पूरी रिसर्च टीम होती है इनके पास में, बहुत सारा डेटा होता है, फिर ये कोई डिसीजन लेते हैं। तो सब देखें तो ऑलरेडी कंपनी काफ़ी अच्छी है, सेकंड लार्जेस्ट कंपनी है, कंपनी का बिजनेस बढ़िया है, कंपनी अपने एक्सपेंशन प्लान की तरफ भी काम कर रही है, लगातार अपनी कैपेसिटी बढ़ा रही है, सब चीज़ें हैं। और adani group के साथ अब कंपनी आ गई है तो उनकी भी सारी एक्सपर्टीज़, उनका सारा फंड, सब चीज़ें कंपनी यूज़ करती है। तो बिजनेस वाइज तो कोई डाउट ही नहीं, बहुत ही अच्छी कंपनी है। और अब हम चेक करते हैं कंपनी पिछले पाँच साल का फाइनेंशियल डेटा, जिससे कंपनी के बारे में और ज़्यादा डिटेल हमें नॉलेज मिल सके। और यहाँ देखिए कंपनी पिछले पाँच साल का डेटा, तो पहले आपको बताते हैं, यहाँ पे आप देखोगे तो 2019, 20, 21 तक कंपनी कैलेंडर ईयर के हिसाब से अपनी फाइनेंशिंग फाइनेंशियल करती थी, दिसंबर में क्लोजिंग करती थी। फिर 2023 और 24, अब ये मार्च में क्लोजिंग करने लगी है, इसलिए आपको 2022 का इसमें डेटा नहीं दिखाई देगा, 19, 20, 21 और फिर सीधा 23 और 24। अब बात करते हैं कंपनी के रेवेन्यू की। 2019 में कंपनी के थे सत्ताईस हज़ार एक सौ चार करोड़, जो कि अब 2024 में काफ़ी अच्छे से बढ़ के तैंतीस हज़ार एक सौ साठ करोड़ हो गए हैं। और हर साल लगातार कंपनी के रेवेन्यू इंक्रीज हुए हैं। 2020 में जरूर कम हुए थे क्योंकि कोरोना का टाइम था, उसके बाद में अट्ठाईस उनतीस हज़ार के आसपास हो गया। फिर मार्च 2023 की बात करें तो अड़तीस हज़ार नौ सौ सैंतीस जो है ये 15 महीने के फाइनेंशियल है, इसलिए अड़तीस हज़ार दिख रहा है। और फिर 2024 में देखें तो तैंतीस हज़ार एक सौ साठ ये 12 महीने के हैं। तो ऐसे नहीं कि कंपनी के रेवेन्यू कम हुए हैं, क्योंकि कंपनी ने 15 महीने के इकट्ठे 2023 में दिखाए थे इसलिए वो ज़्यादा दिखाई दे रहे हैं, और मार्च 2024 में वो 12 महीने के जो रेवेन्यू है इसलिए हमको वो कम दिखाई दे रहे हैं। अदरवाइज देखें तो कंपनी ने काफ़ी अच्छी ग्रोथ दिखाई पिछले पाँच साल में और 20 परसेंट के काफ़ी अच्छे सीजर से कंपनी का रेवेन्यू बढ़ा है। अब क्योंकि कंपनी अच्छे से अपना रेवेन्यू इंक्रीज कर पा रही है, इसका मतलब क्या है, कस्टमर जो एक्विजिशन है कंपनी का वो अच्छा है, लगातार अपनी कैपेसिटी भी इंक्रीज कर रहे हैं, तो उससे काफ़ी अच्छा बिजनेस कंपनी ने डेवलप कर लिया है।
फिर बात करें कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की, तो काफ़ी अच्छा और stable company operating profit margin manage करती है। 19 से 20 परसेंट के आसपास की पिछले पाँच साल की एवरेज है, काफ़ी अच्छा नंबर है। जबकि बीच में कोल के प्राइस काफ़ी इंक्रीज हुए थे तो सीमेंट बनाने में काफ़ी सारे कोल वगैरह की रिक्वायरमेंट भी होती है, लेकिन फिर भी देखें तो कंपनी काफ़ी अच्छा स्टेबल ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन यहाँ पे मैनेज कर रही है। फिर बात करें ऐसी नेट प्रॉफिट की, तो सत्ताईस सौ तिरासी करोड़ का कंपनी का नेट प्रॉफिट था 2019 के अंदर, और ये भी इंक्रीज होकर 4700 के आसपास हो गया है, तो प्रॉफिट भी काफ़ी अच्छे से बढ़ा है। और बात करें परसेंटेज टर्म में, तो कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो 26 परसेंट से इंक्रीज हुआ है, जबकि सेल सिर्फ 20 परसेंट इंक्रीज हुई थी, यानी कि कंपनी रेवेन्यू से ज़्यादा अपना प्रॉफिट मार्जिन मैनेज कर रही है, प्रॉफिट ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रहा है कंपनी रेवेन्यू से, तो ये भी काफ़ी अच्छा साइन है कि ऐसा नहीं कि कंपनी अपने प्रोडक्ट बेचने के लिए, मार्केट एक्विजिशन के लिए डिस्काउंट देकर अपना माल बेच रही है, नहीं, कंपनी प्रॉफिट भी अच्छे से मैनेज कर रही है और अपना बिजनेस भी इंक्रीज कर रही है। फिर बात करें फ्री कैश फ्लो की, तो पिछले पाँच साल में सिर्फ एक साल कंपनी का नेगेटिव फ्री कैश फ्लो गया है, 2023 में 3500 करोड़ करोड़ के आसपास का नेगेटिव फ्री कैश फ्लो गया है। अब वही होगी उसमें अकाउंटिंग वगैरह चेंज हुई है तो उस वजह से company negative free cash flow में आई होगी। अदरवाइज देखें तो सारा का सारा पॉजिटिव फ्री कैश फ्लो, तो काफ़ी अच्छे से कंपनी प्रॉफिट भी जनरेट कर रही है, उसको कैश में भी कन्वर्ट कर पा रही है। और बात करें फ्री कैश फ्लो की खास करके, तो फ्री का मतलब क्या है कि ऐसा पैसा जिसको अब बिजनेस के बिजनेस को उस पैसे की रिक्वायरमेंट नहीं है, उसको एक इन्वेस्टर या एक ओनर अपने घर लेके जा सकता है, तो वही एक असली कमाई होती है बिजनेस की। तो अच्छा फ्री कैश फ्लो जनरेट करने वाली कंपनी है। फिर बात करें डिविडेंड पेमेंट की, तो कंपनी एवरेज देखें तो 15 परसेंट के आसपास कंपनी की एवरेज है, 15-16 परसेंट के आसपास का जो है कंपनी डिविडेंड पेमेंट करती है। बहुत ज़्यादा डिविडेंड पेमेंट करने वाली कंपनी नहीं है, क्योंकि जो खास करके सीमेंट वाली कंपनी है इस तरह की जो होती हैं, इनको काफ़ी ज़्यादा कैपिटल एक्सपेंडिचर करने होते हैं, काफ़ी पैसा इनको चाहिए होता है, तो बहुत ज़्यादा डिविडेंड नहीं देते हैं। लेकिन फिर देखें तो कंपनी का बिजनेस काफ़ी अच्छे से बढ़ रहा है, डिविडेंड ज़्यादा पेमेंट कंपनी नहीं करती है। फिर बात करें डेट बाय इक्विटी रेशियो की, कंपनी कितना लोन लिया हुआ है और कितना अपना पैसा इन्वेस्टेड है, तो कंपनी ने कोई भी खास लोन नहीं लिया हुआ है। 0.02 का कंपनी का डेट बाय इक्विटी रेशियो है, यानी कि लगभग जीरो के आसपास ही कंपनी का डेट है। तो कोई इंटरेस्ट पेमेंट का बर्डन नहीं है, कंपनी को कोई ज़्यादा पैसे वापस करने की टेंशन नहीं है, सारा का सारा इक्विटी के थ्रू ही पैसा इन्वेस्टेड है। फिर बात करें रिटर्न ऑन इक्विटी की, तो रिटर्न ऑन इक्विटी थोड़ी सी कम दिखाई दे रही है हमें मार्जिन के हिसाब से। 15 परसेंट का मार्क होता है कि कंपनी कम से कम 15 परसेंट रिटर्न ऑन इक्विटी मैनेज करे तो काफ़ी अच्छा उसको माना जाता है। तो इस कंपनी का भी रिटर्न इक्विटी आया दस परसेंट का, और पिछले पाँच साल की बात करें तो वो भी दस परसेंट की एवरेज है। तो रिटर्न इक्विटी मानो थोड़ा सा कंपनी पीछे की तरफ जा रही है। अदरवाइज हम बात करें तो कंपनी का बिजनेस बहुत बढ़िया चल रहा है, सबसे दूसरी सबसे बड़ी कंपनी है। जैसे मैंने बात की थी कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट काफ़ी अच्छा है, लगातार पिछले पाँच साल से प्रॉफिट में ही है, प्रॉफिट भी अच्छे से इंक्रीज हुआ है। तो कुल मिला के हम बात करें तो कोई डेट भी कंपनी होल्ड नहीं करती, ये बहुत बड़ी बात है, क्योंकि बहुत सारी जो इस तरह की कंस्ट्रक्शन की या इस तरह की जो कंपनी होती है इंफ्रास्ट्रक्चर वाली, बहुत ज़्यादा हाई डेट होल्ड करती हैं, लेकिन ये कंपनी कोई भी डेट होल्ड नहीं करती है। तो बहुत ही अच्छे फाइनेंशियल मैं तो कहूँगा, सिर्फ हम आर ओ का अगर छोड़ दें तो काफ़ी अच्छे, काफ़ी बढ़िया स्ट्रॉन्ग फाइनेंशियल कंपनी होल्ड करती है। और अब हम बात करते हैं कंपनी की वैल्यूएशन के बारे में कि कंपनी का जो share price चल रहा है वो उसकी अर्निंग के हिसाब से हमें शेयर सस्ते मिल रहे हैं आज की डेट में या फिर महंगे मिल रहे हैं। तो मैं बता दूं, इस तरह की कंपनी की वैल्यूएशन करने के लिए मैं यूज़ करता हूं डिस्काउंटेड कैश फ्लो एनालिसिस, और उसके अंदर कंपनी को फ्री कैश फ्लो के ऊपर वैल्यू करते हैं, कंपनी कितना फ्री कैश फ्लो जनरेट कर रही है उसके हिसाब से उसकी कितनी वैल्यू बनती है।
और यहाँ पे हमने कंपनी का डेटा निकाला था पिछले पाँच साल के फ्री कैश फ्लो का, तो उसमें से तीन साल के हम एवरेज लेंगे तो उसमें दिसंबर दो हज़ार इक्कीस में जो कंपनी ने क्लोजिंग करी थी उसमें दो हज़ार नौ सौ पचहत्तर करोड़ कंपनी का फ्री कैश फ्लो था। मार्च दो हज़ार तेईस में जो कंपनी क्लोजिंग करी थी उसमें तीन हज़ार चार सौ सत्तानवे करोड़ का नेगेटिव फ्री कैश फ्लो था। और 2024 में जो क्लोजिंग करी उसमें ग्यारह सौ तिरसठ का कंपनी का फ्री कैश फ्लो आया है पॉजिटिव। इसका टोटल अगर हम कर लें तो कि पैंतीस सौ नेगेटिव गया है तो सिर्फ छः सौ इकतालीस करोड़ रुपए टोटल फ्री कैश फ्लो आता है पिछले तीन साल का। इसको तीन से डिवाइड करके एवरेज निकालेंगे तो लगभग 200 करोड़ के आसपास आएगी। तो 200 करोड़ तो इस कंपनी के लिए कुछ भी नहीं है। बात करें तो जीरो इसको हम लगभग मान लें तो उसके हिसाब से हम अगर वैल्यूएशन करना चाहें तो अभी फ्री कैश फ्लो के हिसाब से वैल्यूएशन नहीं हो सकती है, ओवर वैल्यूएशन में ही कंपनी आएगी क्योंकि फ्री कैश फ्लो ना के बराबर ही कंपनी लगभग। लेकिन बात करें तो इस कंपनी को हम प्राइस बाय अर्निंग रेशियो और प्राइस बाय बुक वैल्यू के हिसाब से चेक कर सकते हैं। इसमें एक आइडिया मिल सके कंपनी का जो शेयर प्राइस है वो कैसे चल रहा है। तो पहले आपको बता दें कंपनी का शेयर प्राइस, अभी जो कंपनी का शेयर प्राइस आ रहा है वो छः सौ साठ रुपये पर इक्विटी शेयर पर के आसपास ट्रेड कर रहे हैं। और इस छः सौ साठ रुपये के हिसाब से जो कंपनी का प्राइस बाय अर्निंग रेशियो है वो 48 का आ रहा है, जबकि इंडस्ट्री का पी बाई ई जो है वो 30 का है। तो उस हिसाब से कंपनी ओवर वैल्यूएशन में जा रही है। ऐसे हम इसका अगर प्राइस बाय बुक वैल्यू भी चेक करें तो 3.74 का कंपनी का प्राइस बाय बुक वैल्यू आ रहा है और इंडस्ट्री का प्राइस बाय बुक वैल्यू आ रहा है 3.04 का, तो उस हिसाब से भी कंपनी ओवर वैल्यूएशन में है। तो क्योंकि कंपनी का ब्रांड अच्छा है, बात करें तो कंपनी के प्रोडक्ट अच्छे हैं, ग्रुप बहुत अच्छा है, तो इस वजह से लोग उसको हाई पी वाई दे रहे हैं, हाई उसको वैल्यूएशन में कंपनी आ रही है। तो मेरे हिसाब से देखें तो हमेशा हम लोग बात करते हैं कि कंपनी को हमें मार्जिन ऑफ सेफ्टी के साथ खरीदना चाहिए, मतलब फेयर वैल्यू से भी नहीं, उसके भी 50% के आसपास हम खरीदेंगे तो हमारे ज़्यादा चांसेस हैं कि हम अच्छे से अपने इन्वेस्टमेंट को बढ़ा पाएंगे, क्योंकि जो भी हम डेटा चेक करते हैं सब पास रिकॉर्ड है। हो सकता है फ्यूचर में कंपनी ऐसा परफॉर्म करे ना करे, कोई रेगुलेशन में चेंज हो जाए, कोई कॉम्पिटिशन ज़्यादा आ जाए, कुछ चीज़ें हो सकती हैं। तो हिसाब से देखें तो ओवर वैल्यूएशन में अगर हम इन्वेस्ट करेंगे तो बहुत ज़्यादा हमारा जो है लॉस होने का चांसेस हो सकते हैं। तो मेरे हिसाब से ये बात करें तो अभी सही समय नहीं है इस कंपनी इन्वेस्टमेंट करने के लिए। कंपनी अच्छी सब चीज़ ठीक है, लेकिन प्राइस अगर इसका ठीक मिलेगा तभी ज़्यादा फायदा होगा। और अगर आप ऑलरेडी इन्वेस्टेड हैं तो आप देख रहे हो कंपनी अच्छी चल रही है, सब चीज़ें हैं, तो आप इन्वेस्टेड रहिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हाँ, अगर आप लॉस में जा, जा रहे हैं, आपने महंगा खरीदा है तो वो एक अलग बात है, उसको आप थोड़ा चेक कर सकते हो। तो उस हिसाब से बात करें तो और बहुत सारे ऑप्शंस हैं हमारे पास, ऐसा नहीं कि यही कंपनी है, क्योंकि कोई भी कोई सेक्टर ऊपर चलता है, कभी कोई सेक्टर ऊपर चलता है, साइक्लिक है। अभी बात करें तो IT और जो फार्मा की कंपनी है वो काफ़ी सस्ते दाम मिल रही है, आप उनको चेक कर सकते हो, उसमें इन्वेस्टमेंट के लिए देख सकते हो। इस कंपनी को अगर आप अपनी वॉच लिस्ट में रखेंगे और थोड़ा टाइम बाद जब इसका थोड़ा प्राइस करेक्ट हो जाए तब इन्वेस्टमेंट करेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। बाकी आप अपने हिसाब से देख लीजिए आपको क्या प्राइस ठीक लग रहा है, किस हिसाब से इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं, वो आप थोड़ा अपना होमवर्क करके भी आप डिसाइड कर सकते हैं। ये सिर्फ हमारा पॉइंट ऑफ व्यू है। तो इस से बात करें तो ambuja cement के बारे में आपको डिटेल नॉलेज दे दी है। आशा करते हैं आपको वीडियो अच्छी लगी। आपने इस वीडियो को देखने के लिए और मुझे इतना समय दिया उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।